नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel learning is earning by Prabhash पे। तो दोस्तों बात करेंगे, देखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट कि अप्रैल में जो कॉर्पोरेट अर्निंग आने वाली है, जिन स्टॉक के रिजल्ट आने वाले हैं, तो कहां पे फोकस किया जाए। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि कुछ स्टॉक ऐसे हैं, यानी कि कुछ ऐसे स्टॉक जो फंडामेंटल है, मतलब उनके आप कह सकते हो लार्ज कैप स्टॉक में बता रहा हूं कि फंडामेंटल बहुत ही क्लियर है, चाहे आप अर्निंग की बात करें, चाहे आप ग्रोथ की बात करें, चाहे मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें, चाहे आप डिविडेंड की बात करें, तो इन सभी पैरामीटर में देखिएगा वो आपको बिल्कुल अच्छे देखने को मिलेंगे। आप जो बेसिक पांच फंडामेंटल आपको बताए गए हैं उन पे फोकस करके इन स्टॉक्स का सिलेक्शन भी कर सकते हैं। ये स्टॉक देखिएगा अप्रैल में क्यों अच्छे परफॉर्म कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक बहुत बड़ा रीज़न है, वो रीज़न आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले बात को शुरू करते हैं कि रीज़न क्या है। तो आपको पता है कि मेजर रशियन पाइपलाइन, यानी कि अगर आप बात करोगे कि अगर एक पर्टिकुलर कंट्री दूसरी कंट्री से क्या कर रही है, लगातार एक महीने से वॉर में इन्वॉल्व है, तो आपको पता है कि कुछ डैमेज ये इनको करेंगे तो कुछ ये भी इनको करेंगे। भले ही यूक्रेन एक छोटी कंट्री है, लेकिन वो कहीं ना कहीं रशिया को भी कुछ ना कुछ डैमेज करेगा, क्योंकि जब ये वॉर नहीं हुआ था तो रशिया की बहुत सारी पाइपलाइन क्या जाती थी, यूक्रेन से होके जाती थी। तो वो जब आप देखिएगा इस पर्टिकुलर युद्ध के मैदान में आते हो तो कहीं ना कहीं वो चीज़ें हॉल्ट होती हैं और ये इतनी सेंसिटिव होती हैं कि इनको तुरंत सही नहीं किया जा सका। यानी कि अगर आप कहोगे कि ये तुरंत चीज़ें सही हो जाएंगी तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो इससे होगा क्या, मैं आपको पहले बता देता हूं। तो आप देख रहे हैं मेजर रशियन, देखिएगा major Russian pipeline fully halt, oil export sending crude prices higher. तो आप समझ सकते हो कि पूरी तरीके से इस पर्टिकुलर वॉर के कारण क्या हो रहा है, जो पाइपलाइन है जिससे यूरोपियन कंट्री को क्या भेजा जाता है, क्रूड ऑयल भेजा जाता है, नेचुरल गैस भेजी जाती है, वो डायरेक्टली हॉल्ट हो रहा है। और अगर वो डायरेक्टली हॉल्ट होगा तो इसका मतलब है क्रूड के प्राइसेस क्या होंगे, अप होते चले जाएंगे। अब इससे क्या होता है कि बेसिकली ये चीज़ देखिएगा, पहले तो आप इन्वेंट्री को रिजर्व में रखते हो, क्या रखते हो, इन्वेंट्री को रिजर्व में रखते हो। तो आपको पता है कि दिसंबर के बाद अगर मैं बात करूं तो जनवरी में और फरवरी में और मार्च में, तो जनवरी में ऐसा कुछ भी नहीं था कि एज सच की बिल्कुल इन्वेजन हो ही जाएगा। फरवरी से देखिएगा चीज़ें बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल होना शुरू हुई थी और then after that आपको चीज़ें देखने को मिली। तो बेसिकली देखिएगा क्वार्टर के शुरुआत में जब प्राइस 85 डॉलर के आसपास थे तो वहाँ पे बहुत सारी कंपनियों के पास जो क्रूड ऑयल एक्सपोर्टर है या फिर देखिएगा क्रूड ऑयल डिस्ट्रीब्यूटर है, तो आपको पता है उनके पास बहुत सारी इवेंट, इन्वेंट्री थी। अचानक से देखिएगा फरवरी और मार्च में जब प्राइस बढ़े हैं तो उस इन्वेंट्री का फ़ायदा मार्जिन के रूप में फाइनेंशियल स्टेटमेंट में देखने को मिलेगा। यानी कि जो चीज़ आपने 85 डॉलर पर बैरल के हिसाब से खरीदी थी वो अब आप 120 डॉलर पर बैरल के हिसाब से बेच रहे हो या फिर 110 डॉलर पर बैरल के हिसाब से बेच रहे हो, तो उसका सीधा इंपैक्ट आपको क्वार्टर के रिजल्ट में देखने को मिलेगा। क्योंकि इस दौरान ही क्या हुआ है, क्रूड ऑयल के प्राइसेस क्या हुए हैं, बढ़े हैं और कंटिन्यू बढ़ते चले जा रहे हैं क्योंकि डिमांड काफ़ी अच्छी है। तो इसलिए देखिएगा यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी कि जो ऑयल के स्टॉक हैं, जो पेट्रोलियम के स्टॉक हैं, उनमें आपको बेनिफिट देखने को मिलेगा अप्रैल मंथ में उनके क्वार्टर के रिजल्ट में। इसके बाद अगर आप देखेंगे कि हर तरीके से लोग राजी हैं। अगर आप देखेंगे तो रशिया का कंसीडर कर सकता है बिटकॉइन को as an acceptance of payment. अगर आप देखेंगे तो रशिया पे बहुत सारे सैंक्शंस लगाए गए हैं, कॉन्टिन्यू सैंक्शंस लग रहे हैं। और इवन अगर आप बात करेंगे तो अमेरिका ने तो उनके क्रूड ऑयल पे भी बैन लगा दिया है। क्या लगा दिया है? क्रूड ऑयल पे भी बैन लगा दिया है। तो इस पर्टिकुलर दौरान अगर आप देखेंगे इस पर्टिकुलर जर्नी में आप समझ सकते हो कि जो ऑयल है, ऑयल एक ऐसा क्रिटिकल कंपोनेंट है जिसको अवॉइड नहीं किया जा सकता, उसके प्राइस आपको बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे और ऑयल कंपनीज को इसका बेनिफिट देखने को मिलेगा। और अगर आप चेकआउट करेंगे तो इन्होंने देखिएगा आज बताया भी है कि हम हो सकता है बिटकॉइन या फिर ऑयल को ऑयल एंड गैस के लिए एक्सेप्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ दूसरी बड़ी अपडेट क्या है जो आप जानते होंगे जो कल रात को आई है, इससे भी देखिएगा जो अरामको है देखिएगा उसके स्टोरेज में भी पेट्रोलियम फैसिलिटी हॉल्ट हुई है अटैक के द्वारा। और आप समझ सकते हो कि अगर एक जो सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है, अगर आप देखोगे जो सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है, आ, सबसे बड़ी एक्सपोर्टर कंपनी है, तो अगर वहाँ पे भी गल्फ कंट्री में भी शॉर्ट सप्लाई देखने को मिलती है क्रूड ऑयल की, तो प्राइस कभी भी देखिएगा रुकेंगे नहीं, अप ट्रेंड में ही चलते रहेंगे, स्टेबलाइजेशन नहीं आएगा। और 100 टू 120 डॉलर देखिएगा कोई भी पर्टिकुलर कंट्री बियर नहीं कर सकती, आप भी जानते हो। तो इन सब चीज़ों का इंपैक्ट कहाँ पे पड़ेगा? सीधा सीधा ऑयल के स्टॉक्स पे पड़ेगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आ, बहुत अटैक हुआ है, बहुत बड़ा अटैक हुआ है सऊदी अरेबिया में। और इनकी जो सबसे बड़ी कंपनी है सऊदी अरामको, जो कि आपको पता है one of the greatest exporter of crude oil है, तो वहाँ पर देखिएगा चीज़ें आपको ख़राब होते हुए देखने को मिली है। कल रात का अपडेट है। तो इन सब चीज़ों का इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेगा ऑयल स्टॉक्स में, उनके बैलेंस शीट में। और मैं आपको बताना चाहता हूँ इसमें बहुत सारे फंडामेंटल स्टॉक हैं और कल रात को मैं आपको दिखा भी सकता हूँ कि देखिएगा जो प्राइस डाउन हो गए थे वो देखिएगा at the end of the day तक काफ़ी ज़्यादा अप ट्रेंड में आपको देखने को मिल रहे हैं। तो अब बात करेंगे स्टॉक्स की, तो अगर आप देखेंगे तो इसमें सबसे पहला नाम आएगा रिलायंस इंडस्ट्री। अगर आप देखेंगे इनका ट्रेडिशनल बिजनेस है पेट्रोल का, क्रूड ऑयल का आप भी जानते हो, तो इन सब चीज़ों का इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा। मार्केट कैपिटलाइजेशन तो आपसे छुपी नहीं है। फिर बात करेंगे ONGC, देखिएगा क्या शानदार कंपनी है, बढ़िया मार्केट कैपिटल है और इवन ये रशिया से डिस्काउंट पे, समझिएगा बात को, रशिया से डिस्काउंट पे ऑयल ले रहे हैं। और ये सारे स्टॉक क्या देते हैं, डिविडेंड देते हैं, जो कि अगर आप मैक्सिमम देखोगे, मैक्सिमम क्रूड ऑयल के स्टॉक देखोगे, ONGC, IOC, BPCL, ये सारे स्टॉक आपको अच्छा डिविडेंड भी देते हैं मुनाफा होने पर। तो ये थोड़ा सा देखिएगा डबल एज वेपन की तरह वर्क करेंगे कि जब ये डिविडेंड अनाउंस करेंगे तो स्टॉक में देखिएगा आपको मोमेंटम 3 से 5% का अप्रैल मंथ में देखने को मिलेगा। तो अप्रैल मंथ में इस सेक्टर पे आप फोकस कर सकते हैं। कोई भी स्टॉक जो भी आपको फंडामेंटल लग रहा हो, बहुत सारे स्टॉक हैं ऑयल के, आप फोकस करेंगे तो आपको अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Thank you so much.